चाय पीना तो हर किसी को ही पसंद होता है लेकिन क्या आपको मालुम है चाय बनाने के बाद जिस टी बैक को हम इस्तिमाल करके फेंक देते हैं उनको हम और भी कई तरह से प्रेयोग में ला सकते हैं। तो आप इसमें यूज किया हुआ टी बैक इस्तिमाल कर सकते हैं। इसके लिए पास्ता के लिए पानी उबालते समय उस पानी में टी बैक को डिप करें और निकाल दें। इससे जब आप इस पानी में पास्ता बोयल करेंगे तो यह उसमें एक डिपरेंट फ्लेवरेड करेग यह पौधों को किसी भी तरह के फंगल इंफेक्शन से दूर रखने में मदद करता है जूतों में सिबद्बू को करें दूर आप इस्तिमाल किये गए टी बैग्स को अपने जूतों में डाल कर उसकी बद्बू दूर कर सकते हैं टी बैग को जूतों में रखने से यह बद्बू को सोक लेता है आप चाहें तो इसे फ्रिज वर डस्ट बविन में भी इनको इस्तिमाल कर सकते हैं इसके इस्तिमाल से बद्बू दूर हो जाती है शीशे को करें साफ टी बैग से आप अपने घर की खिडकियों के शीशे गाड़ी के शीशे और किसी भी तरह के शीशे को साफ कर सकते हैं इसके लिए आप यूज टी बैग स को शीशों पर रगड़ें यह उन्हें बिल्कुल चका चक कर देंगे पेडिक्योम Recommar मेने की योड चाय में ऐसे गुण होते हैं जो आसानी से मिल्ट थवचा को हटाने में मदख करते हैं और इसके साथ ये Antioxidant थवचा की कया कल्प में मदख करते हैं इसका इस्तिमाल कर आप अपने हाथों और पैरों की अच्छे से देख भाल कर सकते हैं इसके लिए एक टब में गुनगुना पानी डालें फिर उसमें टी बैग डाल दें जब पानी हलका थंडा हो जाए तो अपने पैर उसमें भीगो लें इससे पैरों की बदबू दूर हो जाएगी और वे कुमल हो जाएंगे आँखों की लालिमा थकावट की वज़े से आँखे लाल हो जाती हैं आँखों की इस लालिमा को टी बैग दूर कर सकता है टी बैक को कुछ समय ठंडे पानी में डालकर रखें फिर इसको आँखों पर रख लें इससे आँखों की ठकावट दूर हो जाएगी सन्बन में करें इस्तिमाल गर्मियों में अगर आपको सन्बन की समस्या का सामना करना पड़ें तो टी बैक को कुछ समय उस हिस्से पर रखें इससे सन्बन में राहत मिलती है